अच की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फोन में कॉल आने पर आवाज नहीं आती है, कॉल आने पर साउंड नहीं आ रहा है, तो ये प्रॉबलम कैसे ठीक करें, तो इसके लिए आप अपने फोन की सैटिंग्स ओपन करिए, सैटिंग्स ओपन करने के आपस आएगा, इस पर किलिक करिए, एपस पर किलिक करने के बाद उपर मैनेज आपस आएगा, या फिर एप मैनेजर आएगा, या फिर एप मैनेजमेंट आएगा, तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फोन में आ सकता है, हमारे फोन में जैसे की मैनेज आपस आ रह तो आप इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए अब इसे ओपन करने के बाद आपके फोन के सारे एप आ रहे हैं तो यहां पर आने के बाद नीचे स्क्रोल करिए नीचे आने के बाद इस तरीके से यहां पर फोन आएगा या फिर आपके मुबाइल का डायलर आएगा तो इस इस पर किलिक करिए उसके बाद नीचे फोर से स्टॉप आएगा इस पर किलिक करिए उसके बाद ओके करिए अब उपर स्टोरेज आएगा या फिर स्टोरेज यूसे जाएगा तो इस पर किलिक करिए अब नीचे किलियर डेटा पर किलिक करिए उसके बाद किलियर ओल डेटा क क्लिक करिए नोटिफिकेशन्स पे क्लिक करने के बाद उपर आएगा शो नोटिफिकेशन या फिर अलाव नोटिफिकेशन तो अगर आपका ये बंद है तो यहां से इसे चालू करिए इसे चालू करने के बाद अगर आपके फोन में नीचे ये जो नोटिफिकेशन आ रहें हैं यह बंद हैं तो इन सारे नोटिफिकेशन को on करिए इस तरीके से यह करने के बाद बैक आ जाइए उसके बाद सेटिंग में उपर आईए उपर आ कर आगा sound and ふयब्रेशन तो sound and vibration प Angeles किलिक करिए उसके बाद चेक करिए अगर नीचे यहां पधे ringtone volume आपके phone में कम है या फिर mute है तो इसे full करिए कुछ इस तरीके से और ये करने के बाद नीचे आईए अगर आपके phone में silent mode on है तो volume full करने के बाद ringtone का ये automatic बंद हो जाएगा ये करने के बाद नीचे आईए उसके बाद आएगा dnd do not disturb mode इस पर किलिक करिए अगर आपका dnd उपर on है तो यहां से आप इसे बंद करिए और इसे बंद करने के बाद अब अपने phone को एक बार restart करिए या फिर बंद करके चालू करिए और उसके बाद अब चेक करिए यहां पर call आने पर आपके phone में आवाज आ रही है तो इस तरीके से इस problem को ठीक करें विडियो अगर आपको पसंद आई तो इस विडियो को लाइक जरूर करें